आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप क्लास नाइन में हो तो आपको कैसे स्टडी करना चाहिए, और मैं दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी करने वाला हूँ। By the way, my name is Shubham Jha, an educator by choice, a memory coach and a creative learner. Students, आप क्लास एट स्टैंडर्ड में थे और फिर आप नाइन्थ में आ गए और अब आप नाइन्थ में पढ़ रहे हो पिछले छह सात महीनों से, और शायद ऐसा हो सकता है, नॉट फॉर एवरीवन, मैं नहीं जानता कि जो ये वीडियो देख रहा है वो कितना स्मार्ट है, कौन से लेवल पे आता है, ठीक है, तो शायद ऐसा हो सकता है कि तुम्हें चीजें थोड़ी हार्ड लग रही हो। एंड पता है, मैंने तुम्हारे लिए लिखा है कि अगर तुझे हार्ड लग रहा है, ठीक है, अगर तुझे हार्ड लग रहा है तो सुन, हार्ड है क्योंकि तेरा एक ट्रांजिशन हुआ है, ठीक है। अभी जैसे एट स्टैंडर्ड से नाइन्थ स्टैंडर्ड में ट्रांजिशन हुआ है ना, तेरे लाइफ में एक बार और होगा जब तू टेंथ से इलेवेंथ में जाएगा। बट बट ये जजमेंट मत बनाना, ठीक है, कि अगर क्लास नाइन हार्ड है तो क्लास टेंथ भी हार्ड होगा। क्लास नाइन तुझे इतना मजबूत कर देगा कि क्लास टेंथ तुझे ऐसा एकदम इजी लगेगा, ठीक है। तो पहला वाला पॉइंट क्लियर हो गया कि क्लास नाइन हार्ड है, बट क्यों? क्योंकि एक ट्रांजिशन हुआ है। जैसे तुम क्लास टेन में जाओगे चीजें इजी लगने लगेंगी, फिर क्लास इलेवन हार्ड लगेगा, लेकिन उसके बाद ट्वेल्थ इजी लगेगा और उसके बाद सब कुछ आसान ही लगेगा तुमको, अगर तुम पढ़ाई को सीरियसली लेते हो तो। चलिए अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं जो मैंने आप लोगों के लिए लिख के रखा है कि सबसे पहले अपने बेसिक्स को ठीक करो। आप क्लास नाइन में आ गए और आप जानना चाहते हो कि मैं पढ़ाई कैसे करूं, एकदम ऑनेस्टली बता रहा हूं, सबसे पहले आपको अपने बेसिक्स को ठीक करना है। अब कुछ लोगों को ये नहीं समझ में आता कि ये बेसिक्स को ठीक करना मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं साइंस में तुम्हें केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं तो तुम्हें पता होना चाहिए कि एटम क्या होता है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स क्या होता है, प्रोटॉन क्या होता है, प्रोटॉन पे कितना चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, न्यूट्रॉन क्या होता है, डाल्टन की थ्योरी क्या थी, ये सोच, ये सब जो तुम पढ़ते हो ना, छोटे छोटे से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये सारी चीजें तुम्हें पता होनी चाहिए। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं, सुनो, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि तुम्हें याद होना चाहिए, मैं क्या कह रहा हूं, तुम्हें पता होना चाहिए। रिपीट कर करके, रिपीट कर करके हम उसे याद तो कर ही लेंगे। कूल, समझ आ गया। जैसे देखो, अगर आपको अपने बेसिक्स को और अच्छा करना है, मतलब आपने मान लो कि आपके बेसिक्स आपको पता है, लेकिन अब आप नाइन्थ में आ गए हो और आपको अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करके और पढ़ाई करनी है, फॉर दैट पर्पस बच्चों सबसे पहले आपको टेक्स्ट बुक पढ़ना चाहिए। अब होता क्या है, देखो, जब तुम टेक्स्ट बुक पढ़ने जाते हो, मैं बता रहा हूँ, प्रॉब्लम भी बता रहा हूँ, नॉर्मली टेक्स्ट बुक पढ़ना चाहिए पहले, क्योंकि क्या होता है, सबसे पहले तुम नाइन्थ में जाते हो, तुम बुक्स खरीद के लाते हो, फिर तुम पलटते हो साइंस का टेक्स्ट बुक या हिस्ट्री का या जो भी टेक्स्ट बुक तुम पलट रहे हो, तो लेकिन जब तुम पहली बार टेक्स्ट बुक पढ़ते हो तो चीजें थोड़ी सी ड्रॉप ऊपर से चली जाती है, ठीक है, हमें समझ नहीं आती क्यों, क्योंकि वो ट्रांजिशन होता है ना, वो ट्रांजिशन होता है, नया चैप्टर खोलते हैं मान लो, और तुमने गलती से अगर सीधे सीधे चैप्टर खोल लिया मेजरमेंट ऑफ मैटर, भाई साहब <laughs> तब तो हो गया कल्याण, ठीक है। तो जब तुम पढ़ने जाते हो थोड़ा सा ट्रांजिशन के कारण ना तुम्हें मतलब कुछ नई चीजें सीखनी होती है, mole concept, Avogadro's number, molecular formula, molecular mass, तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है कुछ कुछ जगह पे, ऐसे science, physics, chemistry, bio, social study, सभी जगह थोड़ा सा लगता है। तो इसीलिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ, मैं लास्ट छह साल से पढ़ा रहा हूँ ऑनेस्टली, ठीक है, तो छह साल से मैंने एक्सपीरियंस किया कि बच्चों को अगर पहले बच्चा के क्लास में या फिर ऑनलाइन वीडियोस से, अब क्योंकि ऑनलाइन वीडियोस भी आ गया, तुम्हारे भाई ने सब अपलोड कर रखा है, तो ऑनलाइन वीडियोस से या फिर किसी टीचर से अगर एक बार सीख लेता है और फिर जाके वापस एक बार टेक्स्ट बुक पढ़ता है, अगर पहले पढ़ रखा है तो, या फिर पहली बार ही वापस टेक्स्ट बुक पढ़ता है, तो कंपैरेटिवली उसको ज्यादा समझ आता है। समझ में आया? तो एक चैप्टर तुम्हें कब पढ़ना है, पहले आओ मेरे वीडियोस देखो, क्लास नाइन के लिए मैंने अपलोड कर रखा है, राइट? तो देखो और उसके बाद पढ़ने जाओ। अब क्या होगा, चीजें तुम्हें थोड़ी ज्यादा समझ आएगी। अच्छा, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि तुम्हें नोट्स रेफर करने चाहिए। अब नोट्स दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला नोट्स ये हो सकता है कि तुमने खुद बनाया। अब तुमने खुद कैसे बनाया, तुम आए मेरा वीडियो देख रहे हो और वीडियो देखते देखते तुम नोट्स बनाते गए बनाते गए और टेक्स्ट बुक भी साइड में खोल रखा है, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन वगैरह वहां से लिखते चले गए, या फिर तुम्हारे पास जो भी टारगेट, चेतना, नवनीत, जो भी बुक है वहां से, ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या हो सकता है नोट्स बनाने का तरीका कि मैंने तुम्हें सारे नोट्स दे दिए हैं, उसको तुम अपने नोटबुक में फेयर कर लो, समझ गए ना, तो अपने नोटबुक में उसको लिख लो, उधर से अच्छे से लिख लो, तुम्हें तो सारा पीपीटी, स्लाइड्स, पीडीएफ बना करके दे दिया गया है, तो वहां से तुम उसको यूज कर सकते हो। मैं थोड़ी देर में तुम्हें बताऊंगा कहां पे क्या अवेलेबल है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, एक अगला जो पॉइंट मैं देना चाहूंगा, अगर आप एक क्लास नाइन के स्टूडेंट हो या फिर आप भले क्लास टेन में हो अगर आप देख रहे हो, या फिर क्लास इलेवन में चले गए हो, सीनियर्स हो और तुम देख रहे हो, कि लैंग्वेजेस को इग्नोर मत करो। मैं हमेशा ये कहता हूं और सारे टीचर से तुम्हें कहेंगे कि भैया लैंग्वेजेस को इग्नोर ना कीजिए। अब इसके पीछे का मेन रीजन ये है कि देखो, मुझे बताओ, तुम मान लेते हैं कि तुम नाइन्थ स्टैंडर्ड में हो, ठीक है, या फिर तुम टेंथ में हो, ऐसा मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। तो तुम्हें कितने सब्जेक्ट है? तुम बोलोगे भैया मेरे पास इंग्लिश है, हिंदी है, मराठी है, ठीक है, या फिर संस्कृत है, जो भी तुम्हारा है। और फिर तुम बोलोगे भैया साइंस है, मैथ्स है, सोशल स्टडी है, साइंस है, मैथ्स है, सोशल स्टडी है, और कुछ IT, YT, personality development वगैरह सब है। साइंस है, मैथ्स है, सोशल स्टडी है, सौ सौ सौ, तीन सौ। अकेला लैंग्वेज जिसको तुम सबसे कम पढ़ाई करते हो, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, अकेले सौ सौ मार्क्स के हैं, जिसमें पैसेज आता है, जिसमें ग्रामर की चीजें आती है, जिसमें राइटिंग स्किल वाले क्वेश्चंस आते हैं और तुम बहुत आसानी से स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो देखो, मैंने, मुझे पता है कि अगर तुम्हें, मुझसे कोई बच्चा पूछेगा कि भैया मुझे मेरा परसेंटेज बढ़ाना है, तो मैं उसको क्या बोलूंगा मालूम है? सब कुछ पढ़, लेकिन लैंग्वेजेस पे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान दे कंपैरेटिवली, क्योंकि वो तुझे बूस्ट करने में हेल्प करेगा, वो अपर एज देगा। तो लैंग्वेजेस को इग्नोर नहीं करना। अगर तू वो है, सुन भाई सुन बहन, अगर तू वो है जो लैंग्वेजेस को इग्नोर कर रहा है, तो पाजी गलत कर रहे हो, ठीक है, बहन गलत कर रही है, मत कर, बुक ले, लैंग्वेजेस को पढ़ना स्टार्ट कर, कम से कम हफ्ते में दो घंटे तो दे लैंग्वेजेस को, कम से कम, इससे तो अस्सी से ऊपर नंबर ले आएगा सही में, ठीक है। चलो, तो ये हो गया। अगला देखो, तुमने, तुम्हें पता है कि तुम्हारा ट्रांजिशन हुआ, तुम्हें हार्ड लग रहा है, तुम्हें ये भी पता है कि भाई साहब थोड़ा डिफिकल्ट है, नहीं हो पा रहा है, ठीक है, और अब तुम पढ़ाई भी कर रहे हो, सारे स्ट्रेटेजी लैंग्वेजेस भी पढ़ रहे हो। अब समय आ जाता है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम इंप्रूव कर रहे हो या तुम नीचे जा रहे हो, तो तुमको अपने प्रिपरेशन को टेस्ट करना पड़ेगा, राइट। अगर तुम प्रिपरेशन को टेस्ट करते हो तो वो तुम्हें हेल्प करेगा। अच्छा, प्रिपरेशन को टेस्ट करने से मुझे याद आया कि अगर आप क्लास नाइन में हो तो मेरे पास आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अगर आप क्लास नाइन में हो तो मेरे पास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है अपनी प्रिपरेशन को चेक करने के लिए, और वो है Unacademy का कॉम्बैट Scholarship टेस्ट। देखो मैं सभी चीजें समझाता हूं तुम्हें, और ये खाली आपके प्रिपरेशन को टेस्ट करने में हेल्प नहीं करेगा, इसके अलावा भी इसके बेनिफिट्स है। देखो, Unacademy कॉम्बैट Scholarship टेस्ट एक लाइव टेस्ट है जो ऑल ओवर इंडिया के बच्चे देते हैं फॉर क्लास नाइन, ठीक है। यहाँ पे फ्री रजिस्ट्रेशन होता है, मतलब आपको एक भी रुपए नहीं देना रजिस्टर करने के लिए। कॉम्बैट हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी दे सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी दे सकते हैं। और यहाँ पे टोटल तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको 45 मिनट्स दिए जाते हैं। इनफ टाइम है, आप आसानी से टेस्ट कर सकते हो। काफी सिंपल सिंपल से क्वेश्चन होते हैं, थोड़े कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होते हैं। और जब क्वेश्चन हो जाते हैं ना, तो अब जैसे मान लो तुमने टेस्ट दे दिया तो तुम्हें पता कैसे चला तुमने गलत किया सही किया। उसके बाद आपको डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलता है हर एक क्वेश्चन के लिए बाय टॉप एजुकेटर्स। इसके अलावा बच्चों, जब आप कॉम्बैट का Scholarship देते हो तो इस जो Scholarship है, इसको जो पुल है पूरा, वो एक करोड़ रुपए का है। हर हर संडे को होता है, ठीक है, एवरी संडे एट इलेवन AM होता है। तो आप जब भी देख रहे हो अगले संडे को होने वाला है ग्यारह बजे, अभी के अभी साढ़े दस बजे का अलार्म लगा लो, संडे का रिपीटेड अलार्म लगाओ कि तुम्हें Unacademy का कॉम्बैट देना है। इसके अलावा आप इसको अपने फ्रेंड का शेयर भी कर सकते हो, और आपको कॉम्बैट देने के लिए आपको सिंपली एक कोड यूज करना होगा, और वो कोड है तुम्हारा, गिव मी अ सेकेंड, किधर चला गया वो जो कोड है तुम्हारा, यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा, right, S J super ten, S J super ten, यहाँ पे देखो बड़ा बड़ा कोड दिखा रहा हूँ, SJSUPER10। ये कोड तुम्हें लगाना है और तुम कॉम्बैट में इनरोल कर लोगे फ्री ऑफ कॉस्ट। भैया कॉम्बैट देने से मेरा क्या फायदा? तो सुनो, तेरा क्या फायदा कॉम्बैट देने से? आ, मैं थोड़ा सा इधर से साइड हो जाता हूँ कि तुम्हें तुम्हारा फायदा दिखा सकूं मैं, जो तुम्हें समझ में आएगा। अच्छा, ये मत सोचना कि ये खाली cbse वालों के लिए, तुम आओ दो, अपने आप को टेस्ट करना। हमारा गोल क्या है? अपने आप को टेस्ट करना। तो मान लेते हैं कि तुमने कॉम्बैट दिया और मेरे भाई तुम रैंक वन टू थ्री में आ गए, तुम्हें एक ईयर का plus subscription free of cost मिलेगा और तुम उस आके टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। लगभग पंद्रह से अठारह हजार रुपए प्राइस है इसका, प्लस सब्सक्रिप्शन का तुम्हें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, ठीक है। अगर तुम सिक्स से टेंथ रैंक में आते हो तो तुम्हें 75% Scholarship दिया जाएगा। अगर तुम 11 से 50 रैंक पे आते हो तो तुम्हें 50% Scholarship दिया जाएगा, और अगर तुम 51 टू 150 रैंक पे आते हो तो 25% Scholarship दिया जाएगा। अब तुम लोग भैया करना कैसे है, करना कैसे है? कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला हुआ है, ठीक है, उस लिंक पे क्लिक करके, समझ रहे हो, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके तुम्हें सिंपली जाके इनरोल कर लेना। Unacademy का ऐप वैप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, साइन अप वगैरह कर लेना। उसके बाद उस पर जाना, लिंक पे क्लिक करना, कॉम्बैट में जाओगे और कॉम्बैट में जाकर के इनरोल कर लेना। जब कोड मांगेगा तो डाल देना SJSUPER10, मेरी अंदर से एक इच्छा है कि मेरे सौ नए बच्चे पहली बार Unacademy कॉम्बैट पे जाओ और बचा के, ठीक है। I want that. Her Sunday को होता है एट इलेवन AM, बता दिया, कोड है SJSUPER10। इसके अलावा स्टूडेंट मैं एक बात और बताना चाहता हूँ आपको कि आप ज्वाइन कर सकते हो मेरे FREE Live classes, ठीक है। अब जो भी मेरे Unacademy पे क्लासेस होते हैं वो काफी सारे क्लासेस उसमें से फ्री होते हैं, स्पेशल क्लास एब्सोल्युटली फ्री होते हैं। वहां पे आकर के अपने प्रिपरेशन को टेस्ट कर सकते हो और, और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। फ्री क्लासेस को ज्वाइन करने का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आपको कोड यूज करना है SJSUPER10। तो बच्चों मैंने आपके साथ शेयर किया कि किस तरीके से आप अपने प्रिपरेशन को टेस्ट कर सकते हो। All the links are in the description and code is SJSUPER10, ठीक है। अब एक चीज और बताता हूं मैं आपको कि हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, अच्छा टेलीग्राम से एक चीज और याद आया मुझे, उस पर मैं बहुत सारे पोल्स डालता, डालते रहता हूँ और बहुत सारे पोल्स ऑलरेडी डाले हुए हैं, तो उससे भी आप अपने प्रिपरेशन को चेक कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप हमारे वीडियो से पढ़ते हो, मैं आपको बताता हूँ, अभी बताता हूँ, अगर आप हमारे वीडियो से पढ़ते हो, जो, जो इतने सारे वीडियोस मैं डाल चुका हूँ क्लास 9 के और भी डालने वाला हूँ, तो इन सारे वीडियोस में आपने देखे होंगे कि मैंने क्विज डाला है इन बिटवीन। वो क्विज क्यों डाला गया बताओ मुझे, कि आप अपने प्रिपरेशन को टेस्ट कर सकते हो। खाली प्रिपरेशन से कुछ नहीं होता बच्चों, प्रिपरेशन को टेस्ट भी करना पड़ता है। चलिए अब इसी बात पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं हमारे अगले पॉइंट पे। ये हमारा, अ, फिफ्थ वाला पॉइंट है और ये है get a mentor who can help. पहला इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट Unacademy कॉम्बैट के बारे में था जो तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। अब दूसरा अनाउंसमेंट मैं यहाँ पे करने वाला हूँ, ठीक है। सुनो, get a mentor who can help. एक स्टोरी बताता हूँ। मैं क्लास सेवन स्टैंडर्ड से सीरियस होना चाहता था अपने पढ़ाई को लेकर के, अपनी करियर को लेकर के, बट मुझे बताने, मतलब कोई बड़ा भाई नहीं है, ठीक है, मतलब सगा बड़ा भाई नहीं है जो मेरे साथ रहता है। वैसे कजन ब्रदर्स बहुत सारे हैं जो बहुत सारी हेल्प करते हैं, बट they are मतलब बहुत दूर रहते हैं, मतलब आउट ऑफ स्टेट रहते हैं कुछ लोग। तो it is like very difficult to get a perfect mentorship और हैंड होल्डिंग सपोर्ट नहीं मिलता। देखो हैंड होल्डिंग सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है जब तक आप क्लास 10, 11, 12 में हो, वरना भटकाने के लिए बहुत सारे मार्ग हैं, ठीक है। तो आपको एक पर्सनल मेंटोर मिलना चाहिए। इसके पीछे कारण ये है कि मैंने इस चीज की कमी महसूस की है। मुझे ऐसा आज भी लगता है कि अगर मेरे पास एक पर्सनल मेंटोर होता ना, जो मुझे हर चीज में बताता, जिस जो मेरे लिए हमेशा एक्सेसिबल होता, ठीक है, कि मैं उसको, आ, जब मेरे को कोई चीज आए मैं लिख के रखूं और उसको एक दिन कॉल करूं और पूछूं हाँ सर ऐसा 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 ऐसा। अब मेरे लाइफ में है कुछ लोग, ठीक है, मेरे लाइफ में कुछ लोग हैं, तो अगर ऐसा हो जाए ना तो भाई सोने पे सुहागा हो जाए, ठीक है, मतलब फिर तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। तो एक पर्सनल मेंटोर की जरूरत बहुत होती है, और अगर आप लाइफ में सीरियस हो तो आपको इस चीज की जरूरत है। और यहाँ पे मेरे पास एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है तुम्हारे लिए कि बच्चों मैंने एक प्लान बनाया। देखो तुम लोग बताओ कि ये प्लान कैसा है। मैं एक सवाल पूछता हूँ तुमसे, तुम कमेंट में बताना मुझे, ठीक है। एक एवरेज क्लास 9 का स्टूडेंट या क्लास 10 का स्टूडेंट महीने भर में कितना पैसे खर्च करता होगा? भले उसकी पॉकेट मनी बिल्कुल जीरो है, कुछ नहीं मिलता उसको, फिर भी वो कितना बाहर खर्च कर देता होगा? कम से कम दो सौ रुपया, कम से कम दो सौ पचास रुपया मिनिमम तो इतना करता ही होगा ना। किसी ना किसी चीज में स्टेशनरी हो सकता है, दैट कैन बी बाहर दोस्तों के साथ वड़ा पाव खाना हो सकता है, या फिर घूमने जाना, पानी पूरी खाना, ठीक है, या फिर कोई भी ऐसे चीज ले लेना जो अच्छा लगे, रिचार्ज, कुछ ना कुछ तो करते हो ना तुम। मैं तुम्हें एक सिंपल सी बात बता रहा हूँ, मैंने एक प्लान बनाया, मैं तुम्हारे साथ अपना प्लान शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, कि हम लोग एक पर्सनल मेंटोरशिप प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले हैं। सुनो ध्यान से, पर्सनल मेंटोरशिप प्रोग्राम में क्या होगा, ये मैं दिवाली तक अच्छे से लॉन्च कर दूंगा, लेकिन अभी मैं तुम्हें बता रहा हूँ इन बिटवीन द वीडियो, क्योंकि अर्ली स्टार्टिंग के जो लोग आएंगे उनके लिए मेरे पास कुछ ऑफर है। ये एक पेड प्रोग्राम होगा, ठीक है, इसमें मैं और मेरे साथ और मेरे कुछ लोग हैं, ठीक है, जो आपके साथ बात करेंगे, आपको वीकली रिपोर्ट बताएंगे कि भैया आपका प्रिपरेशन कैसा चल रहा है। आप हमसे हमारे अपने डाउट्स पूछ सकते हो, ठीक है। अब देखो तुम बोलोगे भाई हम तो यूट्यूब पे भी देख के डाउट क्लियर कर लेंगे, गूगल पे भी कर लेंगे, लेकिन सर्च करने में कितना टाइम जाता है, ठीक है। अगर तुम हमें बताओगे हम तुम्हें बेस्ट सॉल्यूशन ला के देंगे। इसके अलावा एक बच्चों को मैंने अक्सर देखा है कि क्लास टेन के बाद, क्लास ट्वेल्व के बाद सीरियस होता है कि लाइफ में अब क्या करना है, लेकिन हम तुम्हारे हर वीकली जो रिपोर्ट देंगे तो उसके एवरेज से हम तुम्हें ये बता पाएंगे, अगर तुम हमारे पास एक साल रहते हो तो, कि भाई साहब तुम्हारा प्रिपरेशन कैसा चल रहा है, तुमने कहाँ पे इंप्रूव किया है, कहाँ पे तुम्हें इंटरेस्ट नहीं था, कहाँ पे तुम डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे, कहाँ पे तुम डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे थे। ये सारा डेटा जब तुम्हारे पास होगा ना तो चूज करना बहुत आसान हो जाएगा कि तुम्हें लाइफ में क्या करना है, और इससे भी ज्यादा आसान हो जाएगा कि तुम्हें किसमें इंटरेस्ट है। लोगों को ये नहीं पता चलता कि मुझे एक्चुअली किसमें इंटरेस्ट है और मैं किस चीज को अपने लाइफ में मोनेटाइज कर सकता हूँ, किस चीज में अपना करियर बना सकता हूँ, जो तुम्हें बताऊंगा मैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं ना जो यूट्यूब पे आना चाहते हैं, तो मैं उनके साथ मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि अगर उनको यूट्यूब स्टार्ट करना तो कैसे स्टार्ट करना है अपने पढ़ाई को बिना डिस्टर्ब किए हुए। अब तुम सोचोगे भैया इतना सब कुछ दे रहे हो, इतना ही नहीं दे रहा हूं मैं तुम्हें और बताता हूं, मैंने कुछ चीजें लिखी हैं कि वन टू वन डिस्कशन होगा हमारा, ठीक है। जब भी तुम्हें मेरे से बात करनी होगी ना तो वन टू वन डिस्कशन होगा, तुम्हारे पास मेरा नंबर होगा पर्सनल, हम जूम कॉल करेंगे, गूगल मीट करेंगे, बातें करेंगे, ठीक है। तुम्हें जो भी डाउट्स होगा, तुम्हारे बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं ना भाई, एक बच्चे को एट स्टैंडर्ड में प्यार हो गया, नाइन्थ स्टैंडर्ड में ब्रेकअप हो गया, टेंथ स्टैंडर्ड बर्बाद, बच्चा माँ बाप के साथ नहीं शेयर कर पाता, बड़े भाई के साथ शेयर नहीं कर पाता, दोस्तों के साथ शेयर करता, दोस्त उसको बोलता तू है ही, समझ गया ना, सी। तो मतलब भाई in that case, in that case तो मेरे साथ तो शेयर कर सकता हूँ, मैं तुम्हें परफेक्ट और सही चीज बताऊंगा जो मुझे लगेगा जो तुम्हारे लिए सही होगा। एट द एंड करना ना करना तेरे हाथ में। इसके अलावा बच्चों करियर गाइडेंस, गोल गाइडेंस, ठीक है, ये आपको मिलेगा और बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे अगर आप हमारे टेलीग्राम के प्रीमियम मेंबरशिप को ज्वाइन करते हो। अब तुम सोच रहे हो कि भैया इतना सब कुछ फ्री में, देखो यार फ्री की चीजों की वैल्यू नहीं होती है। मैं ये चीज वन नाइनटी नाइन रुपीज में करने वाला हूं, जितने में एक महीने का रिचार्ज हो जाता है। लेकिन स्टार्टिंग के फर्स्ट हंड्रेड लोगों के लिए एक डिस्काउंट है, हंड्रेड रुपीज का, ठीक है। ये कुछ ही दिन तक वैलिड है, जब इसको मैं आकर के डेडिकेटेड वीडियो में अनाउंस करूंगा तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, फिर लोगों को पता नहीं चलेगा, बहुत सारे लोग नहीं आएंगे, ठीक है, और तुम्हें ये नहीं मिल पाएगा डिस्काउंट। तो इसलिए बता रहा हूँ कि FIRST100 तुम्हें सिंपली क्या करना है, मैं तुम्हें नीचे के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डालने वाला हूँ, उस लिंक पे लिखा रहेगा Telegram Premium Membership, ठीक है, उस लिंक पे क्लिक करना है, वहां पे तुम्हें एक पेमेंट गेटवे मिलेगा, उस पेमेंट गेटवे पे जाके तुम्हें डालना है अ, अपना नाम, नंबर, ये सब डाल देना कि मैं तुम्हें कांटेक्ट कर सकूं वापस। और उसके बाद वहां पे जब तुम्हें पैसे डालने की बारी आएगी तो तुम डालना एक code, discount code. Discount code है F I R S T hundred, साथ में FIRST100 आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा। FIRST100 ये कोड जब तुम डालोगे तो तुम्हारा 199 घट के सीधे 99 रुपीज हो जाएगा और उसको पे कर देना। किसी भी मेथड से आप पे कर सकते हो, बहुत आसान है। इमीडिएटली वो मुझे पता चल जाएगा जैसे आप पे करोगे, और आपको एक गूगल फॉर्म पे रीडायरेक्ट किया जाएगा, उस गूगल फॉर्म को भर देना। इन 24 आवर्स मेरी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी, ठीक है, और मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा, ठीक है, और आपका जर्नी स्टार्ट हो जाएगा। 99 रुपीज पर मंथ तो आप अपने लिए खर्च कर ही सकते हो, राइट। अब ये फैसला आपको लेना है, कोई कंपल्शन नहीं है। जो यूट्यूब पे जितना सब कुछ फ्री में मिल रहा है, सारी चीजें मिलती रहेंगी, बट इससे ऊपर जाकर के अगर मुझे किसी के लिए कुछ करना है तो ये करना पड़ेगा। अब तुम सोचोगे भैया पैसे कमाने का तरीका है, को बोल सकते हो, जिसको जो बोलना है बोल सकता है। मैंने जो कमी महसूस की है वो मैं तेरे साथ नहीं होने देना चाहता हूँ। अच्छा, इसके अलावा एक और लास्ट बात बता देता हूँ, एक महीने की मनी बैक गारंटी दूंगा मैं आपको। जिस मेथड से आप मुझे पे करोगे सेम उसी मेथड पे अगर आप बोलोगे एक महीने बाद कि भाई मुझे ये सब नहीं चाहिए, आपको पैसा वापस मिल जाएगा बिना किसी सवाल के। एक महीने बाद कंटिन्यू करना ना करना तुम्हारे हाथ, इट्स अ प्रॉमिस, भरोसा कर सकते हो भाई, और अगर भरोसा ही नहीं कर सकते हो तो फिर बात ही खत्म हो जाती है। चलो, तो ये हो गया भाई साहब तुम्हें कि गेट अ पर्सनल मेंटोर। इसके अलावा अब बात कर लेते हैं अगले और आखिरी पॉइंट की, कि साइंस के बारे में बात करते हैं कि भैया साइंस के सब्जेक्ट को कैसे प्रिपेयर करें। तो देखो, साइंस में तीन चीजें होती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। मैं तुम्हें बताता हूँ, फिजिक्स में सबसे पहले अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करो। वीडियोस देख सकते हो तुम, वीडियोस है तुम्हारे पास, ठीक है, सारे के सारे वीडियोस डाल दिए गए हैं, देखो यहाँ पे, इनको देख करके तुम क्लियर कर सकते हो अपने कॉन्सेप्ट को। एक बार तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है उसके बाद तुम्हें इमीडिएटली न्यूमेरिकल्स करना चाहिए। पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने का पूरा न्यूमेरिकल करेंगे, ऐसा गलत अप्रोच है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, न्यूमेरिकल उस कॉन्सेप्ट पे, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ उस कॉन्सेप्ट पे न्यूमेरिकल्स, और उसके बाद सारे फॉर्मूलाज को तुम अपने, अगर तुम राइटी हो, सुनो, तुम अगर राइटी हो ना तो तुम लेफ्ट हैंड से लिखोगे, और एक अलग से एक पेपर पे सारे फॉर्मूलाज एक साथ लिख लेना, उसको हर दो दो तीन तीन दिन पे अपने रॉन्ग हैंड से लिखोगे। तुम राइटी हो तो लेफ्ट हैंड से लिखोगे, लेफ्टी हो तो राइट हैंड से लिखोगे। समझ में आया? अब ये हो गया फिजिक्स के बारे में कॉन्सेप्ट प्लस न्यूमेरिकल्स और प्लस फॉर्मूलाज तुम्हें क्लियर करते जाना है, तुम्हारा फिजिक्स हो जाएगा। फिर बात करते हैं केमिस्ट्री के बारे में। अब केमिस्ट्री में होता है रिएक्शन, जिसे देख करके हमारा हो जाता है रिएक्शन। तो केमिस्ट्री के रिएक्शन को प्रिपेयर करने का सबसे आसान तरीका है, ठीक है, कि वही रॉन्ग हैंड से लिखो और बेसिक जो केमिस्ट्री के मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज होते हैं उनको क्लियर कर लो। तो आपका एक चैप्टर है मेजरमेंट ऑफ मैटर, उसमें हमने बताया है कि किस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करके फॉर्मूलाज बनाए जाते हैं, उसको एक बार चेक जरूर करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा चैप्टर्स का। और अब बात करते हैं बायोलॉजी की।
देखो बायोलॉजी में दो चीजें होती है। सबसे पहले आपको कोई प्रोसेस पढ़ना होता है, प्रॉपर्टी पढ़नी होती है या डायग्राम पढ़ना होता है। तो आप जो भी प्रोसेस पढ़ोगे बायोलॉजी में जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको लंबे समय तक याद रखना होगा, उसको आप डायग्राम के हिसाब से समझोगे। मतलब डायग्राम देख करके आपको समझ में आना चाहिए यहाँ से ऐसे होगा, यहाँ से ऐसे होगा, ये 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 ये, ये होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से तुम अपने बायोलॉजी को क्लियर कर सकते हो। एक और बात, कोई भी रेफरेंस बुक के चक्कर में मत पड़ो, पहले अपने टेक्स्ट बुक को क्लियर करो, वीडियोस देखो, सारे क्वेश्चंस जो वीडियो में दिए गए उनको सॉल्व करो, बाद में रेफरेंस बुक आता है। Is it clear? Wrong hand method मतलब अगर राइट ही हो तो लेफ्ट हैंड का यूज करोगे, लेफ्ट ही हो तो राइट हैंड का यूज करोगे, सिंपल है। यहाँ पे मैंने तुम्हें कुछ पांच छह सात टिप्स शेयर किए हैं, दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी कर दिया। अगर तुमने वीडियो पूरा देखा है और तुम्हें अच्छा लगा तो तुम नीचे कमेंट करके बता सकते हो। कुछ लिंक्स नीचे रहेंगी, डिस्क्रिप्शन एकदम साफ सुथरा सा दिखेगा, ठीक है। और कमेंट्स में भी इंपॉर्टेंट लिंक्स को पिन कर दूंगा, एक बार चेक जरूर करना। And it's time to show some trust. आ जाओ मिलके मचाते हैं और जिंदगी को आसान बनाते हैं। हैप्पी लर्निंग।